भुना हुआ चना खाने के फायदे और सही तरीका। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर, जहां हम आपके लिए लाते हैं सेहत से जुड़ी अनमोल जानकारियां। आज का वीडियो आपके लिए बेहद खास होने वाला है, क्योंकि हम बात करेंगे भुने हुए चने के फायदे और चना खाने का सही तरीका। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकें और इसे अपनी दिनचर्या में शामिल करके अपनी सेहत को और बेहतर बना सकें। भुना हुआ चना क्या है? दोस्तों, भुना हुआ चना एक बहुत ही प्राचीन और लोकप्रिय खाद्य पदार्थ है, जिसे हर आयु वर्ग के लोग बड़े चाव से खाते हैं। चना, खासतौर पर भुना हुआ चना, भारतीय घरों में एक सामान्य स्नैक के रूप में खाया जाता है। ये न केवल स्वादिष्ट होता है बल्कि पोषण से भरपूर भी होता है। भुने हुए चने में भरपूर मात्रा में प्रोटीन, फाइबर, आयरन, कैल्शियम और मैग्नीशियम पाया जाता है, जो हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके अद्भुत फायदों के बारे में। भुने हुए चने के फायदे। नंबर एक, प्रोटीन का अच्छा स्रोत। भुना हुआ चना प्रोटीन का बहुत ही अच्छा स्रोत होता है, खासतौर पर उन लोगों के लिए जो शाकाहारी हैं। प्रोटीन हमारी मांसपेशियों को मजबूत बनाता है और साथ ही शरीर के ऊतकों की मरम्मत करता है। नंबर दो, वजन घटाने में सहायक। अगर आप वजन घटाने की कोशिश कर रहे हैं तो भुना हुआ चना आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है। इसमें फाइबर की मात्रा अधिक होती है, जो आपके पेट को लंबे समय तक भरा रखता है और बार-बार भूख नहीं लगने देता। नंबर तीन, पाचन तंत्र के लिए फायदेमंद। भुने हुए चने में पाया जाने वाला फाइबर आपके पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है और कब्ज जैसी समस्याओं से राहत दिलाने में मदद करता है। नंबर चार, ब्लड शुगर को नियंत्रित करता है। भुना हुआ चना ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है, जो मधुमेह रोगियों के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जिससे शुगर स्तर तेज़ी से नहीं बढ़ता। नंबर पाँच, हड्डियों को मजबूत बनाता है। भुने हुए चने में कैल्शियम और मैग्नीशियम होते हैं, जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं और हड्डियों से जुड़ी समस्याओं से बचाव करते हैं। नंबर छः, दिल की सेहत के लिए बेहतरीन। इसमें पोटेशियम होता है, जो दिल की सेहत को बेहतर बनाता है और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। नंबर सात, एनीमिया से बचाओ। भुने हुए चने में आयरन की अच्छी मात्रा होती है, जो खून में हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाता है और एनीमिया जैसी समस्याओं से बचाता है। चना खाने का सही तरीका।
अब बात करते हैं चना खाने के सही तरीके की, ताकि आपको इसका पूरा फ़ायदा मिल सके। नंबर एक, भुना हुआ चना। भुने हुए चने को ऐसे ही खा सकते हैं। इसे आप स्नैक के रूप में दिन में दो बार खा सकते हैं, ख़ासतौर पर सुबह नाश्ते के रूप में। इससे आपको पूरे दिन ऊर्जा मिलती रहेगी। नंबर दो, भीगे हुए चने। भीगे हुए चने खाने से इसके पोषक तत्वों को शरीर अच्छे से अवशोषित करता है। रात में चने भिगोकर रखें और सुबह खाली पेट इन्हें खाएं। आप इसमें थोड़ा सा नींबू और काला नमक भी मिला सकते हैं। नंबर तीन, चना सलाद। आप भुने या उबले हुए चने से एक पौष्टिक सलाद भी बना सकते हैं। इसमें टमाटर, प्याज, खीरा और नींबू डालकर इसका स्वाद बढ़ा सकते हैं। ये सलाद एक Healthy और स्वादिष्ट स्नैक है। नंबर चार, चना और गुड़। भुने हुए चने के साथ गुड़ खाने से शरीर को तुरंत एनर्जी मिलती है। ये कॉम्बिनेशन खास तौर पर ठंड के मौसम में काफ़ी लाभकारी होता है। इसमें आयरन और कैल्शियम की मात्रा बढ़ जाती है। ध्यान रखने योग्य बातें। भुना हुआ चना जितना फ़ायदेमंद है, उतना ही इसका सही मात्रा में सेवन भी ज़रूरी है। आपको एक दिन में 50 से 70 ग्राम से ज़्यादा भुना हुआ चना नहीं खाना चाहिए, वरना इससे अपच, गैस या पेट फूलने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। साथ ही अगर आपको किसी प्रकार की एलर्जी है तो इसे खाने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों, ये थे भुने हुए चने के फ़ायदे और इसे खाने का सही तरीका। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और अगली बार किस विषय पर वीडियो देखना चाहेंगे। हम फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।